असलम आम सोब्रतम जी वालीकम बाएक टो आवर यूट्व चैनल तो आज हम जो है चप्टर नमबर तीन जो है लाइसेंस की लाइसेंस का छटर नमबर तीन जो है वह शुरू करनें जा रहे हैं आज ही अतम करेंगे इसको तो ये चप्टर जो है ये काफी छोटा है ये चप्टर इतना बढ़ा नहीं है इसमें जो है थोड़े सी सिगनल्स है तो आज हम वो कवर करेंगे चप्टर नम्बर तीन की सन्याले दी प्रचिदेंसा सन्याले कहते हैं सिगनल्स को जो रोड पे लगे होते हैं दी प्रचिदेंसा हक के सिगनल्स को यानि के हक देने वाले जो सिगनल्स होते हैं जिसमें आपने बाकी जो है गाड़ियों को हक देना होता है या बाकी गाड़ियों ने जब आपको हक दे जो संन्याली बंढ़नें से पहले हम देख लेंसे से और संन्याली प्रचिदेंसा होते हो होने से कि Obligo के जरूरी है दिदार इला प्रचिदेंसा कि आपने हक देना है अल्त्री वेहिकुली दूसरी गाड़ियों को ठीक है सन्याली प्रचिदेंसा वह वाले सिगनल होते हैं जिसमें आपको Obligation होती है आपको आपने की जरूरी हक देना होते है रोल पे चलने वाली बाकी गाड़ियों को जो आपको मिलती है ठीक है उनकी एक महसूस शकल नहीं होती है जिस तरह हमने सन्याली जो परिकुलो है उसमें हमने देखा था कि सन्याली परिकुलो के एक महसूस शकल थी ट्रियोंगुलार यानि कि मसलस थी तो हमने जितने भी सन्याली परिकुलो हमने पड़े हैं वो सारे मसलस की शेप में थे यानि के मसलस की शकल में थे, ट्राइंगल की शकल में थे लेकिन सन्यालिदी प्रेचिदेंसा में वो कह रहा है कि इसकी एक महसूस शकल हम डिफाइन नहीं कर सकते मतलब इसकी एक महसूस शकल नहीं है, हम यह नहीं कह सकती कि सन्यालिदी प्रेचिदेंसा जो है वो मसलस की शकल में होगा या मुरब्बे की शकल में होगा या दाइरे की शकल में होगा इसकी वो कहता है एक महसूस शकल नहीं है एक महसूस इसका जो है कारतरिस्ती के जो है इसके महसूस नहीं है तो इसलिए इसको मतलब इसको हम ऐसे मतलब किसी महसूस शकल के लिए है define नहीं कर सकते ठीक है। किसी ही शकल में हो सकते how siPass किंछ बी शकल में हो सकते ही सी भी शकल में जो है कि यो है शकल में इसकी possibility है ! Triangular रे मसलस हो सकते है कौन बर्थी एं आं आलतो हक बासो क्वाद्राता दिस्पोस्टता सुलाटो आसलवतरीचे ओज्या रॉबुईदाले चिर्कुलारे परफीनो तंगवनाले ठीक है वो कहते हैं ये जो सिन्याले दी परची दैंसा है ये इसके एक मेंसूस चकल नहीं है किसी भी शक्कल में हो सकता है ये दाइरे की शकल में भी हो सकता है यह triangle की शकल में भी हो सकता है किसी भी शकल में हो सकता है ठीक है यह आपने बस mind में रखने है सन्यादी प्रचिदेंसा के हवाले से कि जो सन्यादी प्रचिदेंसा है वो किसी भी शकल में हो सकता है इसके एक मैसूज शकल नहीं है तो दो चीजे हम ने इसके बारे में देखी स प्रचिदेंसा वह वाले सिगनल्स होते हैं जिसमें जो है अब्लिगेशन है आपको जुरूरी है कि आपने जो सड़क पर चलने वाली दूसरी गाड़ियां है उनको जब उनका हग हो तो उनको हग देना है और जब आपका हग हो तो आपने वह हग लेना है लेकिन इहतियार के साथ जयानि के जआ है जो है रोड के जो है सड़के जो है कोईदो चवाबित को मदेन उजर पकते हो और दूसरी चीज हमने यह पड़ी है उनकी कोई हास जो है एक यह हॉर्म प्रचिदेंसा कि हम कह सकते हैं कि मसल बास कि हास को इसे इस यह वो सिग्डल है ठीक है इसको कहते हैं अगर यह उल्टा वी आपको मिले यह उल्टा वी सोरी उल्टा मसलस अगर आपको मिले जिस तरह यह उल्टा मसलस पाना होगा अंदर से बिल्कुल हाल है यह आपको अगर रोड पे कहीं मिले ठीक है तो यह सिग्डल है जी डारे प्र कईते हैं इसका मतलब है कि अपने हक देना है आगे ऑग दूसरी गाड़ियों को ठीक है आपि आपने हक देना है दूसरी आपने प्रेजेव देधर दो प्रेजेय देंशलै के इन खोच इस क्यों पर दो प्रसन करता है इसकार नहीं हक देना है उन गाड़ियों को जो सड़क पे चल रही है ठीक है जो आपको चोक पे गाड़ियां मिलेंगी ठीक है यह सड़क पे आपको जो गाड़ियां मिलेंगी वो उनको आपने हक देना अगर यह सिगनल मिलता है ठीक है अब वो कहता है कि स्यादा दैस्तरा कि सिनिस्तरा अब वो चाहें धारावाली साइद से आ ही या सृनीस्तरावाली साइद से आ हзд कर द उल्ड हाथ वाली साइद से ऐत बस आपको जब यह सिगनल मिलता है ठीक है लाप को नज़र आते तो आपने हग देना है तमाँ गाडिया को ठीक है विए इंस्तला तो अचिर का वेंथी चींग फे में तरी प्रिमादलिंग रोचो कहता है कि यह जो सिगनल है वो आपको मिलेगा 25 मीटर जो है पहले चोक से यानि कि यह जो है सिगनल आपको चोक पे मिलेगा ठीक है तो कहता है 25 मीटर जो है पहले चोक से ज को पहले आपने मतलब हक देना है अगर कोई गाड़ी है अगर नई है तो फिर तो आप भ्यारत के साथ चोग को क्रोस कर सकते हैं ठीक है लेकिन अगर गाड़ियां है तो आपने पहले उनको तो हक देना है, अपने रुपना है, फिर आपने जाने, ठीक है ? से अबिनातोहाँ सेमाफोरह, कहता है. अगर इस सिगनल के साथ, जो है, एक सेमाफोरह लगा हो, यानि कि एक लाइट वाला जो सिगनल लगे हो, वाले, वाले, कौन्द ल सेमाफोरो फुंशियोना अलूच जालना लंपन जानते, ठीक है, कहते है, अगर इसके साथ सेमाफोरो हो, ठीक है, जो सिगनल्स होते हैं, लाइट वाले, वो हो, तो तो यह वालिद होगा, तब जब जो है, जो उसमें लाइट होगी, पीले कलर की, वो जल बुजरी ओ, ठीक है, सेमाफोरो स्पेंट ओ गवास्टो, सेमाफोरो फुंशियोना अलूच जालना लंपन जान जान, ठीक है, कहते हैं, अगर इसके साथ जो है, वो लगा हो सेमाफोरो ठीक है, यानिके सिगनल लगे हो, लाइट वाले, तो यह तब वैलिद होगा, जब जो है वो ज़ल बुज रहाऊ ठीक है? उसके बार मूसीमा प्रोदेंसा आलाफीन दी अवितारे इंचिदेंते उजह रलामसीमा प्रोदेंसा मैक्सीमूम इस्गिंसार्व करें अलाफीन दी अवितारे वो फिरमार सी ठीक है, वो कहता है कि इहत्यात करें, कि बहुँच ज्यादा इहत्यात करें, एक्सिडेंट से बचने के लिए, और जो स्पीड है, जो वेलोस चीट है, वो आपने मोडरेट कर लेनी आए, उसको अपने, जो है, कम कर लेना है, अगर गाड़िया जो है, आगे से आरी है, तो आपने रुक जाना है, और उनको हक देना है, ठीक है, ये है सिगनल, दारे प्रचिदेंसा, इस सिगनल, ये जब आपको सिगनल मिले, तो इसका मतलब है, आपने बागी काड़ियों को हक देना है, अगले सिगनल की तरह बढ़ते हैं, जी, ये है, प्रियावीज थेंशो दी दारेle प्रचिधेंसा ठीक है प्रेवे क्य अगां दी दारेह प्रचिधेंसा थेंशा हक देने की थेल आपच्छों में ऊपर, जिस तरह यह लिखा हो तरह चंतो वेंती मेंतरी यानि के 320 मीटर पहले यह जो है आपको पनेलो मिलेगी दारे प्रचिदेंसा के सिगनल के साथ ठीक है उपर मीटर लिखे हूँ है 320 मीटर पहले यह सिगनल आपको मिलेगा जो है जब आगे जो है दारे प्रचिदेंसा के सिगनल होगा ठीक है पहले य त्यारी रखिए अपनी स्पीड को मोडरेट कर ले क्योंकि आगे एक चोग है ठीक है इनदी का ला दिस्टेंस को जो है इंडीकेट करता है दाल इनक्रोच चोग से इनक्वी दोवरेंगो जहां हमें देना है दारेला प्रचिदेंसा हक देना है सी या दैस्तरा जो है सी या दैस्तरा सी देहा किया सिनिस्तरा या उल्डेहा ठीक है वो कहता है कि ये सिगनल जो है आपको जो है डिस्टेंस बदा रहा होता है कि किस डिस्टेंस के बाद जो है आपको signal जह मिलेगा दारे प्रचिदेंसा का जहाँ पे आपने जो है बाकी गाड़ियों को खक देना है चाहे वो देस्तरा वाली साइड से आ रही है या सिनीस्तरा वाली साइड से आ रही है जरूरी है कि आप आहिस्ता हो जाएं पर पतेर सी फेर्क मारें रुकने के लिए सेची सोनव वहिकुली अगर गाडिया है क्यों भी जरूरत है कि आपने उनको हक देना है ठीक है यानि कि यह आपको सिग्नल वहां पर मिलेगा जहां आपका डायरेक्टली जो है हक नहीं है ठीक है ऐसी पो इन कॉंट्रार प्रीमा दी उन इन ग्रोचो अफॉर्मति यानि यह दा गया आपको एक छोख जो है बनी हुई मिल सकती है जो टी की शकल में होगी ठीक है टी की शकल में इस तरह होगी कि यह जिस तरह एक टी की शकल है ठीक है आपकी गाड़ी हो सकता है इस रोड पे हो ठीक है तो बाकी जो है यह में रोड है और यह सेकेंडरी रोड है ठीक है जिस पर आपकी गाड़ी है इसको हम सेकेंडरी रोड जो है कंसिडर कार लेते हैं ठ की शेकल है ठीक है इस रोड पे जो है आपकी गाड़ी है और यहां जो है यह बड़ी रोड है जिसको हम प्रिंचिपाल है भी कह सकते हैं इस तरह तो यहां जो है गाड़ियां एक तरफ से यहां से भी आ रही है और यहां से भी आ रही है ठीक है और आपकी गाड़ी जो है वो के देना है यह जो गाड़ियां गुजर रही है ठीक है जब आप देखे कि गाड़ी कोई भी गाड़ी मुजूद नहीं है तब आप जो है एक जो है अहतियात के साथ जो है चोक को क्रॉस कर सकते हैं इन केस अगर गाड़ियां मुजूद हैं तो आपने यहां पर रुकना है प स्ट्राइन से गाड़ी आ रही होगी तो आपने इसाथ के साथ उनको हग देना और इसाथ पिर आपने बाद में रोड को जो है इस चोप को क्रॉस करना ठीक है अगले निशान की तरह बढ़ते हैं फिरमार सी अदार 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 प्रचिदेंसा स्टॉप ठीक है यह स्टॉ पूरी देर बस रुकना है अगर आप देखते हैं कि गाड़ी नहीं है ठीक है तो हम जल्दी से गुजर भी सकते हैं लेकिन स्टॉप के साइन में ऐसा नहीं स्टॉप के साइन में आपने रुकना ही रुकना है अगर गाड़ी है या नहीं है ठीक है आपने इख्तियात के ल रुक के प्रचिदेंसा देना और उसके बाद आपने गुजरना है ठीक है जब गाड़ी नहीं ओब्लीग ऐफरमार्सी ओब्लीग ऐफरमार्सी यानि कि जरूरी है कि आपने रुकने इनकोरिस्पॉंदेंस देला स्त्रीशे ट्रस ट्रवर्साले जो के लाइने बनी होती है च सेकेंडरी रोड है ठीक है यहां से आप जा रहे हैं ठीक है आपको आगे स्टॉप का सिगनल मिल जाता है ठीक है तो आप अगर देखते हैं कि यह पूरा रोड जो हाली है ठीक है तो जो प्रचिदेंसा की सिगनल में अगर आप देखते हैं कि हाली है तो फिर आप चले गु करने कोशिच नहीं करनी आपने रुकना है रुक के आपने पहले देखना है कि पूरी तसली करनी है कि गाड़ी आ जा तो नहीं रही फिर आपने आगे बढ़ना है ठीक है इसका मतलब यह स्टॉप का तो उसके बाद यह नहीं सेंस यूनिश यह अल्टर ना थी चुए अई वही को ली प्रविनेंते दा फॉरांते ठीक है वियने पोस्तो चिर का वेंती चिंवे मेत्री प्रीमा दीन करोच यह भी 25 मिटर पहले आपको चोक से मिलेगा पर्टिकुलार मैंते परीकुलोजी और कॉन सकर सा विजि काम है और यहां यहां तो कुछ जो है परीक जो है हत्रे का कोई सिगनल है ठीक है सुस्तरा दा सेकुंदार यह किनों गो दे दिल दरीतो दी प्रचिदंसा यह सिगनल आपको जहां पर मिलेगा जारी सी बात है वहां पर आपका डारेक्ली प्रचिदंसा नहीं है डारेक्ली ह है बड़ा रोड है जो जिसे हम में रोड कहते हैं वहां नहीं मिलेगा यह आपको सेकेंडरी रोड पे मिलेगा जहां आपका हक नहीं है डारेकली आपने हक देना ठीक है फूर रिदेशेंट्री अबितात यह प्रशदू तो देलरियला थी वह सिन्याल इदी प्रहभीज तो यह जो है आपको पसाज़ाल इवैलोपे में मिल सकता है ठीक है कोरिस्पंदन सदियों पसाज़ाल इवालोपे इस स्टाप के सिगनल की यह सारी डिटेल सी तो नेक्स जो है सिगनल की तरफ हम बढ़ते हैं जी स्टाप कै선 यह सिगनल आपको देशो मीटर पहले मिलेगा यह सिगनल आपको यह सिगनल आपको 55 میतर पहले मिलेगा पहले इस मतलब कि जी लिए जब लिखा हो स्टाप चंटो 즐वान्ता मेत्रि इसका मतलब है देट सो मीटर बाद आपको जो है stop का signal मिलने वाला है ठिक है तो वहां आपने क्या करना है वही प्रवेज Bennett wakingि अधारे बाद 900 मेटर है जी सीधे सीधे हाथ ठीक है वो कहता है कि जब ये सिगनल आपको मिलता है ये एक वी बनी हुई है सोरी हर वक्त मैं भी बोलता हूं वी नहीं है ये एक मसलस बनी हुई है तो इसका मतलब है आगे एक हाँ है और दैस्तरा वाली साइट से आने वाली गाड़ियां है उनको solo adestra, सिर्फ adestra, sinistra वालों के लिए ने solo adestra जो destra side से आने वाली गाड़ियां है, उनको आपने जो है हक देना है, जिसलिए यहाँ पर आप तस्वीब में देख रहे हैं, एक चोक बेना हुआ है, यह गाड़ी यहां पर खड़ी है और यहां पर यह साइन लगा हुआ ठीक है यह साइन यहां पर है तो एक गाड़ी जो है सिनिस्टरा से आ रही है यह गाड़ी और एक गाड़ी जो है वो देस्टरा वाली साइड से आ रही है ठीक है तो इस निशान का मतलब है कि आपने यहा को आपने हग देना है ठीक है जो देस्टरावली साइट से आ इस निशान का यह मतलब है प्रस करीव रही प्रोचेदर रहा विलोचिता प्रटिकुलार मंत मुदरा आता मतलब आपने यहां पर भी जो है स्पीड को माड़रेट करना दारेला प्रचेदन साई वेगल प्रवें इसको तो आपने हग देना ही देना है यह तो मतलब है ठीक है लेकिन आपने यह भी शोर करना है कि जो सिनिस्टरा वसाइट से आये वाली गाड़ियां है उनको भी आपने मतलब जो है सिक्यूर तरीके से मतलब यह अपने जो है अपने मांड में लेना है कि जो उसको भी जो शोडी के लिए कुछ नहीं, उसको भी आपने, मतलब, जो है, असिकुरारसी उसको भी आपने सिक्योर तरीके से गुजरने देना, ठीक है? अल्ड़ा निशान किते हैं, डृट्टो दी प्रैचिदेंसा, ठीक है? ये निशान होगा द्रीटो दी प्रेशिदेंसा का ये वाला इस तरह का तो ये निशान आपको जहां मिले ठीक है इसका मतलब है इस रोड पे आपका जो है न द्रीटो दी प्रेशिदेंसा जहां आपका सिधा सिधा हख है प्रस्क्रीव दिमुदिरार ये ये तो बताता है कि आपका डारेक्टली हख है लेकिन आपने जब आप जब कोई आपको चौक मिलती है तो उस सूरत में आपने थोड़ी से स्पीड्स जो है वह moderate कर लेनी है यह, हाक तो आप का लिए है लेकिन बाकी गाड़ियों को सिक्यूर करने के लिए बाकी गाड़ियों के को गुजरने, सिक्योर मतलब तरीके से गुजरने के लिए जो लोग उस रोड पे अंटर ओर हैं तो आपने चोक जब इस निशान के बाद कहीं चोक आता है तो आपने स्पीड को जैं मौडरेट कर लेंगे थोड़ा काम कर लेंगे ताकि वो जहां उनको आसीकर असीकरा शियों होने मिल कि यह निशान आपको मिलता है इसका मतलब देवी तो देवी पर देना है जो के फॉर एंबॉलेंस है अगर वो ब्लू लाइट उसकी जाल रही है और साइरन बाजर यानि के वो एमर्जंसी की सुरत नहीं है तो आपने गाडी को रोक के इस निशान के बावजूद भी आपने पुलीस वाली गाड़ी है वो एमर्जंसी की सुरत में उसका साइरन बाजर रहा है ब्लू लाइट आपको नजर आ रही है ब्लू राइट तो आपने उनको ख़क देना है ठीक है रोक के इस निशान के बावजूद भी ठीक है नेक्स्ट सिगनल की तरब बढ़ते हैं जी फ पर यह लाइन ब्लैक कलर किया जाए तो इसका मतलब में यहां पर द्रीट दी प्रचिदंसा हतम हो गया अब वो जो चीजे हमने प्रीवेस वीडियो में पढ़ी है प्रीवेस वीडियो प्रीवेस निशान के लिए पढ़ी है द्रीट दी प्रचिदंसा के लिए वो सारी ज निषानाद बाकि मिलेंगे तो िरिप रेकर और साखरू के जOOD पर वर दिखतेँव हैं ilimac नेक्से तो पिछला यह निषान था यह निच्वार्ट धर्नशा है लेकिन यहां पे चोग की बात थूबत नहीं हो रही कि इस पी ग्लानषू यह आपको सढक के जो है सढक जो है यह आपको शहर बाहर भी मिल CLE no डोनो तो है यह यह जो निशान है आपको शहर के बाहर आपको अब आ हो आपको शहर के बाद चूक्हे चोक्हें चोक को शहर के अंदर को सिदह हो कि यहां का भी सिदह ख़क है अब यह जो निशान यह इस तरह का है ठीक है आपकी गारी होगी ऍस सदक पर यह यह एक सड़क ऐं टहुंछ हो एक यहां से आ होगी вид吗 यह से लिए हैं थ्वा इस टीक है लेकिन आपका जो है वो रिट ओधी प्रहची देंस है उसका रीजन यह ए कि आप जो है में रोड पर हैं थीक है बाकी जो गाड़िय已经 है वो secondary road पे आप आप एक जम्बल यह तस्वीर आप देख लें ठीक है इस तस्वीर में गाड़ी है यह आप की गाड़ी है यह आप इस सड़क पे हैं यह बाकी दो गाड़िया है जो छोटी सडकों से बड़ी सड़क में अंटर आप मतलब स्थादब प्रिंश वाले में उन्होंने रुखना है और उन्होंने यह शोर करना है कि इस सड़क पे अगर कोई गाड़ी है या अगर आपकी गाड़ी है तो पहले वो आपको गुजरने देंगी वो आपको हक देंगी और उसके बाद वो जो है इस में रोल पे जो है एंटर होंगी जिसमें जहां मोड़ दस सिनी इस तरह ठीक है वो गएद है कि ये निशाना आपको देट सो मिटर पहले मिलेगा ये आपको उस में सड़क पर मिलेगा जहां पर आपका दिर्टो दी प्रचिदेंस से सिधा सिधा हख है और इसके साथ जो है स्पीड को थोड़ा काम कर ले अच अचरतान दो सी के वेह कुली इन करो चांती तदेस तरह दसे नहीं तस यह नो दिस पोस्त यहां पर आपका दिर्टो दी प्रचिदेंसा है लेकिन फिर भी आपने अपने आपको जो है सिक्योर करने के लिए आपने आपको तसली मतलब फु उसको नहीं समझ आती इन कंफ्यूज होता है रोड़ पर तो वो गाड़ी जो है अंटर कर लेता है और आप समझते हैं कि आपका दरीटो दी प्रचिदेंसा आप सेम स्पीड पर हाई स्पीड पर जा रहे हैं तो यह एक्सिडेंट का वाइस बान सकते हैं हर सूरत में चाहे है एक्सिडेंट से बचने के लिए आपने जो है स्पीड को मोडरेट हमेशा ही करना सही है अगले निशान की तरफ बढ़ते हैं जी अगला निशान है जी इंक्रोच कुंद्रीटो दी प्रचिदेंसा दैस्तरा सिनिस्तरा ठीक है अब यहां पे भी द्रिटो दी प्रचिद भी जारीया जुहहें में रोड press टार रोड यहां जो है मैं रोड पर एट्र रोड है ठीक है आपका यहां पर यहां पर क्या अ यहां पर यह हुआ है यहां पर साथ के साथ या सिनिस्रा के साथ के साथ आज ठोटा रोड मिलेगा या सिनिस्त्रा के साथ एक ठोटा रोड मिले गा तो इस वही सेम तो है के आपको दिलितुतिय प्र distint 도 चीद है फिल सपीट तो इसका भी you मतलब होगा लेकन ऐस फ़रग यहां पे सिर्थ एक रोड है में रोड के साथ अठैच हो रही है अगला है कॉंफू ऺ संच सब्सक्राइज करते हैं प्र उक्र ₤ को अगर आप ने पहला चैप्टर नक्चर देखवा है उसमें मैं बताई है कि कॉर्षइ या चिल्लषियों siya packages曜 नक्र उसने वह व्हें होता है कि जिए possiamo आउटो स्रादा के अंतर जो है एंटर का रहे होते हैं ठीक है तो वो कॉर्सियादी जो ट्रैक होता है वो ट्रैक जह है कॉर्सियादी अचलरसियों ने कहलाता है इन्वेच है जब आपको आउटो स्रादा से बाहर निकल रहे होते है तो वो जो ट्रैक होता है वो यह निशान आपको जब मिलें यहां पर भी वही रूल जो है है जो हमने प्रिवियस साइंस में पढ़ा था कि यह भी वही आप में रोड पे है आपको दिर्शतों दी प्रेशिदेंस आपको डिर सो मीटर पहले यह जो है चोक से मिलेगा यह निशान तो इसका मतलब यह है कि आपके 10 तरह अब जिस किसलर रोड फेए डिबैंड करता है जिस किसमरक शायन होगां अगर यह किसलर होगा तो इसका मतलब है जो कोई अगर इसका होगाक कंशिदागाget है वो आपके जो है हक देना है जो गारियां enter हो रही है इस main road पे ठीक है हक नहीं शोरी आपने speed को थोड़ा slow करना है तो आपने की secure करना है कि जो गारियां enter हो रही है इस road पे उनको वह असानी से enter हो जाएं उनको कुई बहुत इंपॉर्टन इसको समाजना ठीक है ये साइन होगा इस तरह का ये दो तीर है एक ब्लैक है एक रड़ है ठीक है ये दो तीर है तो इस साइन का मतलब क्या है इस साइन को देख लेते हैं सितो नला सरड़े प्रonergan अर्ड़ है रुप दो साइन हो ले दो ब्हुत आचय जाग अरुछरो व्धु जाता है जर्ड़ एड़ कितन धुotike स von?" तेंपरनिया में दोप यह चर्फिक एदे निस यह देन इन संसा वनको अले, अच्छा इस साइग का क्या मतलब यह साइग कुछ यह मिल सकता है जहाँ जो है दोपियो सेंशो थी चिलकुराश्य होना है यान कि टूब पे ट्राफिक जो है वो चल रही है लेकिन आगे अगर कोई काम हो रहा है ठीक है या आगे कोई तंगी है रोड पे मतलब रोड जो है वो तंग हो रही है तो सुरत में ये साइन जो है लगा हुआ है कि आगे से भी आपको गाड़ी आती मिल सकती है और आपने इहतियात करनी है क्योंकि आगे जो है रोड जो है तंग हो गया यानि कि काम हो रहा है तो इस सुरत में क्या होगा इस सुरत में यह होगा है आपको वहाँ पर यह तो यह जो शारा आपको तस्वीर में नजर आ रह है ये ये वाली सूरत में यeg लगा हुआ यहां फे यहां पर एक बंधा खड़ा होगा जिसे वर्डन कहते है ठीक है वो बंधा आपको गायड करेगा कब आपने चलना है औरकि आपने रुखना है ठीक है दोनों तरफ यहां पर फेर पे थी वज़ा से उसको हैंडल करने के लिए यह सारा यह निशान आपको मिलेगा ठीक है नेक्स्ट निशान की तरह बढ़ते हैं जी दिरीटोगी प्रेशिजन से नई से ओन इसी अलतर ना थी यह भी साइन थोड़ा इंपॉर्टन यह इस तरह का साइन होगा ठीक है वहां एक रड अरो है और एक वाइट है अच्छा यह क्या है यह कैतना है जी इस सेनाल इसी तरोवा सुला स्ट्रादे प्रेशिए यह भी साइन आपको जैए दुपिय संस दी चिर्कुलाश्यान वाले स्ट्रादे पर मेलेगा जहां पर आगे तंगी होगी क्यां चालना कॉम्चारा कॉम ल Quem लेकार यह भी सेने लौकली सेने बाले प्रेशिए जै। यही क्या लता compost yaz computers, map जिमारे लृप जैव sãoक कियाで स्ट्रादgrades the professor Casey यहां पे आपका डिरेक्ली हक है ठीक है आगे तंगी होने के बावजूद भी आपका डिरेक्ली हक है लेकिन आपने यह जरूर अशूर करना है कि आगे से जो गाड़ियां है वो रुकी हुई है आपको हक देने के लिए कोई गाड़ी आ तो नहीं रही है अगर आप देखते ह क्यों गाड़ी आ रही है उसको पहले आपने गुजरने देना फिर आपने गुजरने अगर तो इसके साथ वीजिलय और बान ऑ इंपॉनि दी पसा रहा है ठीकै अगर तो जो है राड़ लाइट है तो उसके बावजूद जो है वहां से एक वाड़न और वो आपको कहता है कि आप गुजर सकते हैं ठीक है, वो अगर आपको गाइड कहा रहा है तो आप गुज़र सकते हैं तो एपको जरूत है हग देने की सेल सेमाफोर सänd तो अगर वहाँ पर मजू जो सेमाफोरो है, जो सिंगनल है वो बंध है, ठीक है वो चान लेए रहा रहा वो खराब है, ठीक है तो आपने जो है आगेवाली गाडियों को जो आगे से आरी है उनको हग देना है वीजले उर्बान हैं पोले दी फर्मार्थ जो या जब वीजले उर्बान है यनिके जो warden होते हैं शहरी warden होते हैं अगर वह आपको कहें रुकने का तो आप रुखने का थेखेंगें ठीक है तो ये था तो दी शिर sacrifice । Chapter 3 हमाराrov कंप्छी होगय है açık है यहाँ था mission किताब का Chapter 3 में बस रही signals थे तो वो हमने आज मोकमल कर लिये next जो है chapter 4 पर पढ़ेंगे complete video in next video में तो कोई भी question हो आपका इस हवाले से से निलादीन masa के अबेरिकोलो के हवाले से या 1st chapter के अबेरिकोलो के हवाले से जो हमने पढ़ा है अब मुझे comment box में पूर सकते हैं without any hesitation आप मुझे क्वेस्टिंग किया करें मैं आपको उसका आंसर जूर दिया करूंगा और जो मुझे क्वेस्टिंग किते हैं उनको कमेंट में आंसर भी देता हूँ यह शूरुटी है तो मेरी आप सवाल कात होगी नेक्स्ट लेक्षर में लेक्षर नंबर लेस्ट नंबर फ है झाल को सकत रूर सब्सक्राइब 39.